नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य अनुभव शर्मा। दोस्तों, कैसा रहेगा आपका आज का दिन? क्या कुछ अच्छा होने वाला है या कहीं कोई ग्रह डाल रहा है कोई अड़चन? क्या करें क्या ना करें, जानते हैं आज के राशिफल में। Aa ka Panchang, तिथि सप्तमी, योग विष्कुंभ, वार सोमवार, करण बव, नक्षत्र मघा, पक्ष कृष्ण, शक संवत 1942, विक्रम संवत 2077। राहुकाल सुबह आठ बजकर उन्नीस मिनट से सुबह नौ बजकर छत्तीस मिनट तक। अब हम बात करेंगे आज के राशिफल के बारे में। सबसे पहले शुरू करते हैं मेष राशि से। व्यापार करने वालों को उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ेगा। जो भी कदम रखें सोच समझ कर रखें। किसी भी काम में लापरवाही नुकसान का कारण बन सकती है। यात्रा का योग बनेगा। अनावश्यक जोखिम उठाना भारी पड़ सकता है। उपाय, गणेश जी के चरणों में बारह धूपबत्ती रखें। अब बात करेंगे वृषभ राशि के बारे में। व्यापार करने वालों के लिए लाभ के योग बनेंगे, लेकिन दूसरों के हाथ में पूरा काम ना सौंपें। खुद कार्य करना श्रेष्ठ कर रहेगा। जीवन साथी से संबंधित परेशानी बढ़ सकती है। मुकदमों के मामले भी उलझ सकते हैं। उपाय, पक्षियों को बाजरा खिलाएं और पानी से भरा पात्र रखें। अब बात करेंगे मिथुन राशि के बारे में। अपने स्वास्थ्य का भी पूरा ध्यान रखना पड़ेगा। कमियों को सुधार कर सही निर्णयों पर ध्यान देना होगा। परिवार के सदस्य आपसे नाराज हो सकते हैं। विवादों से आपको दूर रहना होगा। परेशानियां भी बढ़ सकती हैं। उपाय, गणेश जी के मंदिर से जल लाकर घर और ऑफिस में छिड़कें। अब बात करेंगे कर्क राशि के बारे में। भाग्य साथ देगा। किसी पुराने मित्र की सहायता मिलेगी। घर के सदस्य से कोई भी नुकसान हो सकता है। इस समय कोई भी ऐसा काम ना करें जिसके लिए आपको पछताना पड़े। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय ना लें। उपाय, गणेश जी के मंदिर में हरे साबुत मूंग का दान करें। अब बात करेंगे सिंह राशि, सिंह राशि के बारे में। आवेश में बिल्कुल ना आए, कोई गलती होने की संभावना है। दूसरों का अपमान बिल्कुल ना करें और वाणी पर तो बहुत ही संयम रखें। अपने और परिवार के स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखें। व्यवहार में शालीनता बनाए रखें। किसी भी बात को लेकर जिद में बिल्कुल न आए। उपाय, गणेश संकट मोचन स्त्रोत का पाठ करें। अब बात करेंगे कन्या राशि के बारे में।
किसी के साथ की उम्मीद बनेगी। व्यापार करने की सोच में परिवर्तन करना पड़ सकता है। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय ना लें। स्वयं के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। यात्रा बहुत ही सोच समझ कर करें, अन्यथा अड़चन आ सकती है। उपाय, पेड़ पौधों में जल चढ़ावें एवं गणेश जी की पूजा करें। अब बात करेंगे तुला राशि के बारे में। कोई भी कार्य में लापरवाही बिल्कुल ना करें। पत्नी और संतान का साथ भरपूर मिलेगा। किसी तरह की गलतफहमी भी हो सकती है, लेकिन आपको परेशान बिल्कुल नहीं होना है। धन को लेकर विवाद हो सकता है। किसी भी प्रकार का निवेश अभी आगे सही बिल्कुल नहीं रहेगा। उपाय, गणेश जी के मंदिर में पंचामृत चढ़ाएं। अब बात करेंगे वृश्चिक राशि के बारे में। आज आप अपने कार्य से संतुष्ट रहेंगे। जमीन जायदाद के काम में लाभ होगा। व्यापार बढ़ाने के लिए घर वालों का साथ मिलेगा। शांति से कार्य करें। वाणी और व्यवहार में शालीनता बनाए रखें। उपाय, गरीब बच्चों को ग्यारह फलों का दान करें। अब बात करते हैं धनु राशि के बारे में। अपने काम से घर को व्यवस्थित कर लेंगे। अपना मन भी सही रख पाएंगे। स्वयं को आगे बढ़ाने के लिए अच्छे काम की योजना बनाएंगे। नई खरीदारी का मन भी बन सकता है। वाहन और घर के लिए खर्च कर सकते हैं। उपाय, 21 बार भगवान गणेश का नाम जपें। अब बात करेंगे मकर राशि के बारे में। यात्रा करने का योग बनेगा। काम में भी राहत मिलेगी। आर्थिक परेशानी के योग हल होंगे। धर्म कर्म का मन में संचार होगा। संतान के लिए समय सही बिल्कुल नहीं है। स्वास्थ्य संबंधित परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। उपाय, गणेश जी के मंदिर में प्रसाद चढ़ाएं। अब बात करते हैं कुंभ राशि के बारे में। धन लाभ के योग प्रबल होंगे। काम करके आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आपकी अच्छाई से दूसरों को सीखने का मौका मिलेगा। ज्यादा लालच करना इस समय बिल्कुल भी सही नहीं है। जो है उसी में संतोष करें। उपाय, हरी सब्जी लेकर गाय को खिलाएं। अब बात करेंगे मीन राशि के बारे में। इस समय निर्णय लेने में सावधानी रखें। व्यापार के लिए बनाई गई योजना काम देगी। जमीन जायदाद के कार्यों में भागदौड़ भी करनी पड़ सकती है। आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखकर कार्य करें। स्त्री का सहयोग भी मिल सकता है। उपाय, सुबह और शाम दोनों समय भगवान गणेश जी की आरती करें। आज का उपाय, शुक्रवार को किसी सुहागन स्त्री को लाल वस्त्र और सुहाग सामग्री दान करने का अवसर मिले तो आप जरूर करें, क्योंकि महालक्ष्मी का आपके घर में आगमन का यह पहला अवसर है।
आज का सुविचार, सलाह के सौ शब्दों से ज्यादा अनुभव की एक ठोकर इंसान को मजबूत बनाती है। तो दोस्तों, तारे सितारे में आज के लिए बस इतना ही। हम कल फिर हाजिर होंगे एक नई सुबह के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।